हाँ तो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे रोमन Numerals के बारे में। रोमन Numerals क्या होता है? नंबर्स, ये है हमारे Hindu Arabic numerals. One two three four ये सब कहलाते हैं हिंदू अरेबिक Numerals. इसको हमें रोमन न्यूमरल में लिखना है। तो वन को हम रिप्रेजेंट करते हैं आई से, टू को रिप्रेजेंट करते हैं टू टाइम्स आई, थ्री अगर हमें लिखना है तो थ्री टाइम्स आई लिखेंगे। फोर, फोर लिखने से पहले हम बताते हैं फाइव कैसे लिखते हैं। फाइव लिखते हैं हम वी, वी से हम रिप्रेजेंट करते हैं फाइव को। अब फोर लिखना है तो फोर लिखने के लिए हम क्या करते हैं, वी के लेफ़्ट साइड अगर हम वन लिख दिए या आई, वन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं आई से, वी के लेफ़्ट साइड अगर हम आई लिख रहे हैं तो ये हो गया हमारा फोर। सिक्स लिखने के लिए इसी वी के राइट साइड अगर हम आई लिखे तो ये हो गया हमारा सिक्स। सेवन लिखने के लिए क्या करेंगे, वी के बाद टू टाइम्स आई लिखेंगे, ये हो गया हमारा सेवन। एट लिखना है, we means five और थ्री लिखना है तो थ्री के लिए क्या हो गया, थ्री टाइम्स आई। अब हम देखते हैं नाइन लिखने से पहले हम बताते हैं फाइव कैसे लिखते हैं। फाइव लिख, सॉरी, नाइन से पहले हम बताएंगे कि टेन कैसे लिखते हैं। टेन लिखने के लिए हम एक्स का यूज़ करते हैं। एक्स जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है टेन को। अब हम देखते हैं कि नाइन कैसे लिखते हैं। नाइन, ये हो गया टेन, टेन के पहले अगर हम आई लिख दिए तो ये हो गया हमारा नाइन। ठीक है, अब है कुछ रोमन Numerals, जैसे हमारा I V X L C D M. इसको हिंदू अरेबिक Numerals में क्या कहा जाता है? आई को लिखते हैं वन, वी हो गया हमारा फाइव, एक्स हो गया टेन, एल हो गया फिफ्टी, सी हो गया हमारा हंड्रेड, डी क्या हो गया फाइव हंड्रेड और एम हो गया हमारा थाउजेंड। अब हम देख लेते हैं कि अगर हमें बड़े नंबर्स बनाने हैं तो इसके लिए क्या यूज़ करते हैं हम। आई, एक्स, सी और एम, इसको हम थ्री टाइम्स से ज़्यादा रिपीट नहीं कर सकते हैं। मतलब इसको वन एक बार लिखा है, इसको टू टाइम्स थ्री टाइम्स कर सकते हैं, लेकिन फोर टाइम्स रिपीट नहीं करेंगे। जैसे हम एक बार लिखे आई, टू टाइम्स लिखे, थ्री टाइम्स लिखे, इसको फोर टाइम्स नहीं लिख सकते हैं। इसी तरह से एक्स को हम लिख सकते हैं वन टाइम, ये हो गया टू टाइम्स, ये हो गया थ्री टाइम्स। सी को लिखे उसके बाद एम हो गया हमारा, एक बार लिखे, दो बार और तीन बार। ये हो गया हमारा वन टू थ्री। इसी तरह से एक्स क्या है हमारा, एक्स यहाँ से देख लीजिए टेन है तो टेन हो गया, ये ट्वेंटी हो गया और ये थर्टी। सी की वैल्यू क्या होती है, हंड्रेड। जब टू टाइम्स सी रहेगा तो टू हंड्रेड हो गया और ये हो गया थ्री हंड्रेड। एम की वैल्यू है थाउजेंड, टू टाइम्स अगर एम है तो ये हो गया टू थाउजेंड और थ्री टाइम्स है तो थ्री थाउजेंड। अब हम देख लेते हैं कि वी एल एंड डी इसको हम लोग रिपीट नहीं कर सकते हैं। We can not repeat these symbols, इनको हम रिपीट नहीं कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि अगर हमें सिक्स लिखना है, सिक्स लिखने के लिए फाइव प्लस वन करेंगे तो ये हो गया हमारा सिक्स। फाइव को हम रोमन Roman Numerals में क्या लिखते हैं, वी, और वन को क्या लिखते हैं, आई। ये हो गया हमारा सिक्स। इसी तरह से अगर हमें सेवन लिखना है तो सेवन लिखने के लिए क्या करेंगे, फाइव प्लस टू, तो फाइव की वैल्यू हो गई वी और टू कैसे लिखते हैं, टू टाइम्स आई, ये हो गया हमारा सेवन। इसी तरह से एट लिखना है, ये हो गया फाइव प्लस थ्री, तो फाइव we हो गया, थ्री के लिए थ्री टाइम्स आई। इसी तरह से हम देख लेते हैं फोर, अगर हमें फोर लिखना है तो क्या करेंगे, फाइव माइनस वन, ये हो गया फोर, तो फाइव के लिए वी हो गया, वी के लेफ़्ट साइड जब भी हमें फोर लिखना है तो लेफ़्ट साइड में आई लिख देंगे, ये हो गया फोर। नाइन लिखना है तो टेन माइनस वन, ये हो गया नाइन, तो नाइन के लिए रोमन नंबर में हो गया टेन, टेन में से वन माइनस की हो गया नाइन। इसी तरह से हम देखते हैं फोर्टी, फोर्टी अगर हमें लिखना है तो ये हो जाएगा हमारा फिफ्टी माइनस टेन। फिफ्टी की वैल्यू क्या है, देख लीजिए यहाँ पे फिफ्टी की वैल्यू है एल, तो एल में से टेन माइनस करना है, टेन की वैल्यू यहाँ पे क्या है, एक्स, ये हो गया हमारा फोर्टी। इसी तरह से हम देख लेते हैं सिक्सटी अगर लिखना है, सिक्सटी के लिए क्या करेंगे, फिफ्टी प्लस टेन, फिफ्टी है हमारा एल, उसमें टेन प्लस कर देंगे, मतलब जो टेन लिखेंगे वो कहाँ लिखेंगे, राइट साइड। जब हमें ग्रेटर नंबर बनाना है तो हम उसके राइट साइड में ये एक्स लिख दिए, ये हो गया हमारा सिक्सटी। इसी तरह से सेवेंटी देख लेते हैं, सेवेंटी के लिए क्या लिखेंगे, फिफ्टी प्लस ट्वेंटी, फिफ्टी की वैल्यू एल और ट्वेंटी के लिए क्या लिखेंगे, टू टाइम्स एक्स। एट्टी लिखना है, एट्टी के लिए हो जाएगा फिफ्टी प्लस थर्टी, ये हो जाएगा हमारा फिफ्टी के लिए एल और थर्टी के लिए थ्री टाइम्स एक्स। ठीक है, अब हम देख लेते हैं नाइन्टी, नाइन्टी लिखना है। तो नाइन्टी लिखने के लिए हम क्या करेंगे, फिफ्टी प्लस फोर्टी नहीं लिखेंगे इसमें, इसके लिए हम करेंगे hundred minus ten. Hundred minus ten करेंगे नाइन्टी होगा। हंड्रेड की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, सी, तो सी माइनस टेन करेंगे तो सी हो गया हमारा इधर। अब टेन माइनस करना है तो माइनस करने के लिए किधर लिखते हैं, लेफ्ट साइड। तो ये हो गया हमारा एक्स सी, ये हो गया हमारा नाइन्टी। हंड्रेड लिखने के लिए हंड्रेड की वैल्यू कितनी होती है, सी। ठीक है, इसी तरह से हमें नंबर्स रोमन Numerals को हम लिखेंगे। तो हम देख लेते हैं, जैसे आपकी बुक में बुक में दिया हुआ है वन से ट्वेंटी तक रोमन Numerals, इसी के आगे हम बना सकते हैं। ट्वेंटी के आगे लिखना है ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू, तो हम ट्वेंटी के बाद वन, ट्वेंटी टू लिखना है तो ट्वेंटी के बाद टू, इस तरह से लिखते जाएंगे। यहाँ पे हम देखते हैं convert the following into Hindu Arabic numerals. Roman numerals है, इसको हिंदू अरेबिक Numerals में कन्वर्ट करना है, तो इसकी वैल्यू यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे इसको कन्वर्ट करना है रोमन Numerals में। इसको टू को हम रोमन Numerals में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो हम यहाँ पे लिखेंगे। फिर है वन से ट्वेंटी तक रोमन Numerals हमको यहाँ पे लिखने हैं। ठीक है, और लास्ट है आपका क्वेश्चन कि इसको, इसका इस घड़ी में जो है कितना टाइम हो रहा है वो आपको यहाँ पे लिखना है। ठीक है, thank you.